नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में 43 विधानसभा सीटों के लिए नामांकन आज से शुरू। Jharkhand के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने गुरुवार को बताया कि प्रदेश में होने वाले पहले चरण के विधानसभा चुनाव के लिए 18 अक्टूबर शुक्रवार से नामांकन प्रक्रिया शुरू होगी। निर्वाचन सदन धुरवा में आयोजित संवाददाता सम्मेलन में कुमार ने कहा है कि नामांकन पत्र जमा करने की आखिरी तारीख 25 अक्टूबर रहेगी। कुमार के अनुसार नामांकन दिन के 11 बजे से दोपहर 3 बजे तक हो सकेंगे। वहीं छुट्टी वाले दिन नामांकन नहीं होगा। नामांकन पत्रों की जांच 28 अक्टूबर को होगी तथा 30 अक्टूबर तक उम्मीदवार अपने नाम वापस ले सकेंगे। बता दें, प्रदेश की 43 विधानसभा सीटों पर 13 नवंबर को मतदान होगा। वहीं मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने चुनाव लड़ने के लिए जरूरी शर्तों को बताते हुए कहा है कि सभी प्रत्याशी नामांकन के दौरान निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों का पालन सुनिश्चित करेंगे। इस दौरान नामांकन स्थल के 100 मीटर की परिधि के भीतर सिर्फ तीन गाड़ियों के प्रवेश की ही अनुमति होगी। प्रत्याशी के साथ सिर्फ चार लोग नामांकन कक्ष में जा सकेंगे। प्रत्याशी के नामांकन के लिए 10 लोगों का प्रपोजल अनिवार्य होगा। वहीं हर सामान्य प्रत्याशी को दस हजार रुपये बतौर जमानत राशि जमा करानी होगी। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए यह राशि पाँच हजार रुपये होगी। जयराम महतो ने जारी की तीसरी सूची, देवेंद्र नाथ सिल्ली से उम्मीदवार। Jharkhand लोकतांत्रिक क्रांतिकारी मोर्चा ने Jharkhand विधानसभा के लिए प्रत्याशियों की तीसरी सूची जारी की है। पार्टी ने सिल्ली से देवेंद्र नाथ महतो को चुनाव मैदान में उतारने का ऐलान किया है। बता दें, जे एल के एम के केंद्रीय कोषाध्यक्ष विकास महतो, प्रवक्ता सुशील मंडल ने गुरुवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस में पार्टी की तीसरी सूची जारी की है। इसमें आठ सीटों के प्रत्याशियों के नाम हैं। इसके साथ ही अब तक पार्टी की ओर से 28 प्रत्याशी की घोषणा हो चुकी है। उन्होंने कहा है कि सिल्ली में पार्टी ने देवेंद्र नाथ महतो को उतारने का निर्णय लिया है। देवेंद्र नाथ महतो लोकसभा चुनाव में रांची से लड़े थे। वहीं सिल्ली सीट पर कांग्रेस प्रत्याशी से ज्यादा मत लाए थे। इसके अलावा घाटशिला से रामदास मुर्मू, पोटका से भागीरथ हंसदा, जमशेदपुर पूर्वी से तरुण डे, महागामा से जवाहरलाल यादव, कांके से फुलेश्वर बैठा, जरमुंडी से राजीव यादव और पोड़ैयाहाट से प्रवीण महतो को प्रत्याशी बनाया गया है। इससे पहले पहली सूची में पार्टी ने केंद्रीय अध्यक्ष जयराम महतो को डुमरी से उम्मीदवार बनाने की घोषणा की थी। राज्यपाल से मिला Jharkhand चैम्बर का प्रतिनिधिमंडल। Jharkhand चैम्बर के नवनिर्वाचित कार्य समिति के सदस्यों ने गुरुवार को राज्यपाल संतोष गंगवार से राजभवन में शिष्टाचार मुलाकात किया है। प्रतिनिधिमंडल ने राज्य में औद्योगिकरण, आर्थिक विकास और रोजगार सृजन के मुद्दे पर राज्यपाल के साथ चर्चा की है। चैम्बर अध्यक्ष परेश गटानी ने राज्यपाल को एक ज्ञापन भी सौंपा है। इसमें नए उद्योगों के लिए भूमि की आसान उपलब्धता की आवश्यकता, उद्योगों के रिवाइवल के लिए केंद्र सरकार से आवश्यक हस्तक्षेप कराने, विधि व्यवस्था में मजबूती के लिए ठोस पहल, एचईसी के जीर्णोद्धार के लिए केंद्र सरकार से समन्वय बनाकर हस्तक्षेप कराने की पहल करने की मांग रखी है। प्रतिनिधिमंडल में उपाध्यक्ष ज्योति कुमारी भी शामिल थे।
संगीन केस में तीन बार जेल जाने वाले होंगे जिला बदर। Jharkhand विधानसभा के चुनाव की तिथियाँ घोषित होने के साथ ही रांची पुलिस टीम ने अपराधियों पर कार्रवाई की तैयारी शुरू कर दी है। चुनाव में कोई विघ्न न पड़े, इसके लिए तीन या उससे अधिक बार संगीन मामलों में जेल जा चुके अपराधियों को जिला बदर किया जाएगा। एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने जिले के सभी थानेदारों को तीन दिन के भीतर ऐसे अपराधियों की सूची उपलब्ध कराने के सख्त निर्देश दिए हैं। एसएसपी ने सूची में उन अपराधियों के नाम भी जोड़ने को कहा है जो विधानसभा चुनाव में खलल डाल सकते हैं। उन्होंने ऐसे सभी अपराधियों को जिला बदर करने की अनुशंसा रांची उपायुक्त से की जाएगी। इधर एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा के आदेश पर जिले के सभी थानेदारों ने सूची तैयार करनी शुरू कर दी है। एसएसपी ने थानेदारों से यह भी कहा है कि वारंटियों को गिरफ्तार करे। बता दें कि इस वर्ष अभी तक रांची से बयालीस अपराधियों को जिला बदर किया जा चुका है। Jharkhand में कल से छटेंगे बादल। Jharkhand में पलामू और आसपास के जिलों को छोड़कर शुक्रवार को भी हल्के बादल छाए रहेंगे। रांची समेत राज्य में कुछ जगह हल्की बारिश के साथ वज्रपात की भी आशंका है। हालाँकि अगले 24 घंटे के बाद बादल छट जाएँगे और मौसम शुष्क रह सकता है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी के मध्य भाग में बना सिस्टम कमजोर पड़ रहा है, इससे हवा का रुख बदलेगा। वहीं पश्चिमी हवा के कारण मौसम शुष्क रहेगा। राज्य में पिछले 24 घंटे में संताल परगना प्रमंडल और आसपास के क्षेत्रों में बारिश दर्ज की गई है। सर्वाधिक वर्षा महेशपुर में 80 मिलीमीटर हुई है। वहीं बोकारो में बासठ और हजारीबाग में चौवन, दुमका में उनचास, धनबाद में बयालीस, गिरिडीह में बयालीस, रांची के ओरमांझी में अठारह मिलीमीटर बारिश हुई है। मैया सम्मान योजना बनी अपमान योजना, बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि मैया सम्मान योजना मैया अपमान योजना बन गई है। पिछले पाँच साल से महिलाओं को सिर्फ ठगने वाले Hemant Soren ने चुनाव नजदीक आते देख दिखावे की राजनीति के चलते मैया सम्मान योजना चालू तो की, लेकिन मैया सम्मान योजना मैया अपमान योजना बनकर सामने आ रही है। प्रदेश में आए दिन मैया सम्मान योजना के नाम पर चल रही ठगी का खुलासा हो रहा है। कहा है कि कभी फॉर्म के नाम पर पैसा लिया जा रहा है तो कभी लिस्ट में नाम चढ़ाने के नाम पर, तो कभी खाते में पैसा भेजने के लिए भी पैसे लिए जा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि माताओं बहनों का अपमान करना झामुमो कांग्रेस की पुरानी परंपरा रही है। इसी को आगे बढ़ाते हुए हेमंत सरकार हर वह कदम उठा रही है जिससे महिलाओं का अपमान किया जा सके, माताओं बहनों को ठगा जा सके, उनके अधिकारों को छीना जा सके और उनके मान सम्मान अभिमान पर ठेस पहुंचाया जा सके। अब परिवर्तन की बेला आ गई है। माताओं बहनों के नाम पर योजनाएँ चलाकर पैसे वसूलने के आपके इरादे को भी जनता ने समझ लिया है, जिसका परिणाम आगामी चुनाव में आपको देखने को मिलेगा। ईडी का दावा, पूर्व मंत्री आलमगीर ने की थी छप्पन करोड़ की मनी लॉन्ड्रिंग। टेंडर के कार्य आवंटन में कमीशन से ग्रामीण विकास विभाग के पूर्व मंत्री आलमगीर आलम ने छप्पन करोड़ रुपए की काली कमाई की थी। इस घोटाले की जाँच कर रही ईडी ने अनुसंधान में मिले इन तथ्यों से पीएमएलए कोर्ट को अवगत कराया है।
ईडी ने कोर्ट को बताया है कि इस छप्पन करोड़ रुपए में पूर्व मंत्री आलमगीर आलम ने 35 करोड़ रुपए अपने अपने निजी सचिव संजीव कुमार लाल के माध्यम से कमीशन के रूप में लिया था। तत्कालीन मंत्री आलमगीर आलम के लिए संजीव कुमार लाल मुख्य अभियंता अभियंताओं से कमीशन की राशि वसूलते थे और मंत्री को उनका शेयर पहुंचाते थे। ऊपर से नीचे तक के सभी टेंडरों में कमीशन वसूली का पूरा नियंत्रण संजीव कुमार लाल के पास था। झामुमो तैंतालीस और कांग्रेस उनतीस सीटों पर लड़ेगी विधानसभा चुनाव। Jharkhand में सत्तारूढ़ गठबंधन के घटक दलों के बीच सीटों के बंटवारे पर सहमति बन गई है। जानकारी के मुताबिक Jharkhand मुक्ति मोर्चा के हिस्से में सबसे अधिक तैंतालीस सीटें आई, वहीं कांग्रेस को उनतीस, राष्ट्रीय जनता दल को पाँच और भाकपा को चार सीटें मिलने का अनुमान है। सीट बंटवारे को लेकर शुक्रवार 18 अक्टूबर को मुख्यमंत्री Hemant Soren के सरकारी आवास पर महत्वपूर्ण बैठक होगी। इसमें राजद के तेजस्वी यादव और भाकपा के राष्ट्रीय महासचिव दीपांकर भट्टाचार्य हिस्सा लेंगे। कांग्रेस के प्रदेश प्रभारी गुलाम अहमद मीर, वरीय प्रेक्षक तारिक अनवर समेत पार्टी के वरिष्ठ नेता भी मौजूद रहेंगे। बैठक सुबह ग्यारह बजे आरंभ होगी। बैठक में सीट बंटवारे से लेकर प्रत्याशी के नामों पर भी विमर्श होगा। वहीं एक एक विधानसभा सीट और चुनावी समीकरण पर भी चर्चा होगी। जानकारी के मुताबिक गठबंधन की ज्यादातर सीटें विधायकों को चुनाव मैदान में फिर से उतारने की तैयारी है। दीपावली और छठ पूजा पर आतिशबाजी करने की समय सीमा तय। देश में दिवाली को लेकर तैयारी तेज हो गई है। इसी बीच Jharkhand राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने बड़ा निर्णय लिया है। उसने दिवाली और छठ पर्व पर आतिशबाजी के लिए समय सीमा निर्धारित की है। इन त्योहारों के दौरान रात्रि आठ से दस बजे तक ही पटाखे फोड़ सकेंगे। पिछली बार दिवाली में जमकर आतिशबाजी हुई थी, लोगों ने इसे गंभीरता से नहीं लिया और जमकर आतिशबाजी की। यही निर्देश छठ पूजा में सुबह के अर्घ के समय छः से आठ बजे तक का है। वहीं क्रिसमस और नव वर्ष के अवसर पर भी 35 मिनट आतिशबाजी की समय सीमा निर्धारित की गई है। बता दें, जेएसपीसीबी के क्षेत्रीय कार्यालय के अनुसार 31 अक्टूबर को दिवाली है। इसे एक दिन पहले ही दिवाली वाले दिन वायु एवं ध्वनि प्रदूषण का स्तर मापा जाएगा। रिम्स में रोज 150 मरीज वायरल फ्लू के पहुँच रहे। मौसम में बदलाव के चलते रांची में वायरल और फ्लू के मरीज बढ़ गए हैं। अस्पतालों में हर दिन इन परेशानियों को लेकर मरीज उपचार के लिए पहुँच रहे हैं। रिम्स मेडिसिन विभाग के प्रोफेसर डॉक्टर संजय सिंह ने बताया है कि ओपीडी में करीब 300 मरीज आ रहे हैं। इसमें 50 से अधिक वायरल और फ्लू के पाए जा रहे हैं। वहीं डेंगू के लक्षण भी लोगों में पाए जा रहे हैं। बुखार और बदन दर्द पाँच से छः दिनों में ठीक हो जा रहा है, पर कमजोरी छः हफ्ता से अधिक तक रह रही है। ऐसे मरीजों को आराम, पौष्टिक खाना और गर्म पानी का सेवन करने की सलाह दी जा रही है। सूर्य सिंह बेसरा घाटशिला से लड़ेंगे चुनाव। Jharkhand नवनिर्माण महासभा जनमत की ओर से Jharkhand पीपुल्स पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष सह पूर्व विधायक सूर्य सिंह बेसरा घाटशिला से चुनाव लड़ेंगे। शुक्रवार को नामांकन के लिए पर्चा दाखिल करेंगे और 24 अक्टूबर को नामांकन करेंगे।
वहीं श्री बेसरा ने बताया है कि वे पहले दो सीट घाटशिला और पोटका से चुनाव लड़ने वाले थे, लेकिन जनमत गठबंधन ने काफी सोच विचार करने के बाद घाटशिला विस को ही अंतिम मुहर लगाया है, क्योंकि घाटशिला में Jharkhand पीपुल्स पार्टी व जनमत गठबंधन की जमीनी स्तर पर मजबूत पकड़ है। उन्होंने कहा है कि राज्य की जनता वर्तमान समय में राजनीतिक उथल पुथल के बीच पसोपेह में है। राज्य की जनता यहाँ विकल्प तलाश रही है। बीजेपी, कांग्रेस व झामुमो की कथनी व करनी दोनों देख चुकी है। श्री बेसरा ने बताया है कि पूर्वी जमशेदपुर बीच से झापिपा के केंद्रीय प्रवक्ता सह कोल्हान प्रभारी माधवेंद्र मेहता चुनावी मैदान पर उतर रहे हैं। कांग्रेस कल करेगी प्रत्याशियों की सूची जारी। Jharkhand कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर गुरुवार को रांची पहुँचे। एयरपोर्ट पर पत्रकारों से उन्होंने कहा कि उन्नीस अक्टूबर को पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी के रांची दौरे के बाद कांग्रेस विधानसभा प्रत्याशियों की सूची जारी करेगी। उन्होंने कहा है कि संविधान सम्मान समारोह में राहुल गांधी Jharkhand के विभिन्न सामाजिक संगठनों, एक्टिविस्ट, संविधानविद और प्रोफेसर समेत अन्य से वार्ता करेंगे। उन्नीस अक्टूबर को जैप वन के डोरंडा स्थित शौर्य सभागार में होने वाले संविधान सम्मान सम्मेलन की तैयारी के लिए दिल्ली से बैजू, अनिल जय हिंद व अमित जैन गुरुवार को रांची पहुँचे। संविधान सम्मान सम्मेलन में राहुल गांधी मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। बाबा मंदिर से निकली भव्य शोभा यात्रा। बाबा मंदिर में गुरुवार से शुरू होकर पूरे एक महीने तक हरि नाम संकीर्तन का आयोजन किया जाएगा। मंदिर परिसर और आसपास के क्षेत्र में दिन रात राधे राधे और हरे राम हरे कृष्ण का महामंत्र गूंजेगा। इस महासंकीर्तन के शुभारंभ की पूर्व संध्या पर बाबा मंदिर के पूर्व दिशा में स्थित बैद्यनाथ पंडा कीर्तन मंडली द्वारा एक भव्य शोभा यात्रा निकाली गई। यह मास व्यापी अखंड हरि नाम संकीर्तन महायज्ञ 18 अक्टूबर से लेकर 16 नवंबर तक बाबा मंदिर प्रांगण में आयोजित किया जाएगा। शोभा यात्रा में नौ कीर्तन मंडलियों ने भक्ति भाव से भजन कीर्तन प्रस्तुत किए, जिससे पूरे वातावरण में भक्ति की लहर दौड़ गई है। रांची में आज से कला महोत्सव, इक्यासी कलाकार करेंगे प्रदर्शन। Jharkhand विधानसभा चुनाव 2024 के डुगडुगी बजने के साथ ही 15 अक्टूबर से राज्य में आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू है। दो चरणों में मतदान हो रहे हैं। पहले चरण का मतदान 13 नवंबर और दूसरे चरण का मतदान 20 नवंबर को है। बता दें, Jharkhand के सीईओ के रवि कुमार ने कहा है कि मतदाता जागरूकता को लेकर शुक्रवार को रांची में कला महोत्सव का आयोजन किया जा रहा है। दो दिवसीय महोत्सव में इक्यासी नामचीन कलाकार अपनी कला का प्रदर्शन करेंगे। उन्होंने मतदाताओं को सपरिवार आमंत्रित किया है। वे गुरुवार को धुरवा के निर्वाचन सदन में पत्रकारों को जानकारी दे रहे थे। Jharkhand विधानसभा चुनाव से जुड़ा दो दिवसीय कला महोत्सव शुक्रवार से रांची के जयपाल सिंह स्टेडियम में शुरू हो रहा है।
आरजेडी 22 सीटों पर चुनाव लड़ने का लिया निर्णय। Jharkhand प्रदेश राष्ट्रीय जनता दल कार्यालय रांची में प्रदेश राष्ट्रीय जनता दल संसदीय बोर्ड की आवश्यक बैठक संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष व पूर्व मंत्री सुरेश पासवान की अध्यक्षता में संपन्न हुई है। बैठक में सर्वसम्मति से निर्णय लिया गया है कि Jharkhand में हो रहे विधानसभा चुनाव में राष्ट्रीय जनता दल 22 सीटों पर चुनाव लड़ने का सर्वसम्मति से निर्णय लिया है। यह भी निर्णय लिया गया है कि सभी सीटों का चयन और प्रत्याशियों का चयन राष्ट्रीय जनता दल के राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव करेंगे। वहीं संसदीय दल के बैठक में सर्वसम्मत राष्ट्रीय अध्यक्ष जी को निर्णय लेने के लिए अधिकृत किया गया है। बैठक में प्रदेश अध्यक्ष संजय कुमार सिंह और संसदीय बोर्ड के सदस्य और Jharkhand सरकार के मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी शामिल थे। रांची पुलिस ने डकैती की योजना बना रहे छह को दबोचा। Jharkhand में विधानसभा चुनाव को लेकर रांची पुलिस अलर्ट पर है। सीमावर्ती इलाके में चेक पोस्ट से लेकर सड़कों पर रांची पुलिस लगातार चेकिंग अभियान चला रही है। इसी दौरान रांची पुलिस को डकैती के खिलाफ बड़ी सफलता हाथ लगी है। राजधानी रांची में डकैती की घटना होने से पूर्व रांची पुलिस की टीम ने छह डकैतों को चुट्टू गांव से गिरफ्तार कर लिया है। मामले में रांची एसएसपी चंदन कुमार सिन्हा ने प्रेस वार्ता में बताया है कि सभी डकैत चुट्टू गांव में अशरफ अंसारी के घर में डकैती की योजना बना रहे थे। इसी दौरान एन वक्त पर पुलिस को इसकी सूचना मिली और पुलिस ने सभी अपराधियों को पकड़ लिया है। मैया योजना की आवेदिकाओं का सीओ ऑफिस में हंगामा। Jharkhand विधानसभा चुनाव को लेकर राज्य भर में आदर्श आचार संहिता प्रभावी है। आचार संहिता के बीच Jharkhand मैया सम्मान योजना का लाभ लेने के लिए महिलाओं में आपाधापी मची है। धनबाद अंचल कार्यालय में गुरुवार को मैया सम्मान योजना की आवेदिकाओं की लंबी कतार लग गई। आवेदिकाओं में अधिकतर ऐसी महिलाएं थी जो पिछले तीन माह से कार्यालय का चक्कर लगा रही है। बावजूद इसके उनके खाते में अभी तक योजना की राशि नहीं पहुंची। इस कारण ये महिलाएं भी अधिकारियों से यह जानने पहुंची थी कि आखिर किस वजह से योजना की राशि उन्हें नहीं मिल रही, लेकिन कार्यालय में कोई पदाधिकारी नहीं रहने से महिलाएं भड़क गई और जमकर हंगामा किया। बाद में उन्हें किसी तरह समझा बुझाकर शांत कराया गया है। धन्यवाद।